नमस्ते, कैसे हैं आप सभी? मेरा नाम Deepshikha Thakur है और Deepshikha Commerce में आप सभी का स्वागत है। तो अभी हम पढ़ रहे हैं Issue of Share, जिसमें हम आज देखने वाले हैं कुछ journal Entries जो कि कंपनीज में होती है। सबसे पहले हम देखें तो ये जो Issue of Shares है, इसमें हमें कुछ चार चीज़ें करनी है। पहला क्या है हमारा? पहला है हमारा journal Entries, यानी हमें कंपनी में क्या करना है, सबसे पहले जर्नल एंट्री करना है। जब हम Issue of Shares करते हैं, शेयर्स का निर्गमन करते हैं, अंशों का निर्गमन करते हैं, तो हमें journal Entries सबसे पहले करनी है, जिसमें हमने देखा था कि दो जर्नल एंट्री करनी है। पहला क्या था हमारा ड्यू और दूसरा क्या था रिसीव। ये हम आगे धीरे धीरे समझेंगे। फिर नेक्स्ट क्या हमारा कैश बुक, उसके बाद है बैलेंस शीट और प्रॉफिट और लॉस एप्रोप्रिएशन अकाउंट। यानी ये चार चीज़ें हमें करनी है किसमें, Issue of Shares में, Join stock company में। तो यहाँ पे ये ध्यान रखना है कि ये जो कैश बुक है और प्रॉफिट और लॉस एप्रोप्रिएशन है, इसको हमें तभी बनाना है जब क्वेश्चंस में साफ-साफ दिया हो, जब हमें साफ-साफ बोला जाए कि हाँ आपको ये बनाना है। उससे पहले हमें ये नहीं करना है, ये काम हमें नहीं करना है। कैश बुक और प्रॉफिट और लॉस एप्रोप्रिएशन नहीं बनाना है जब तक क्वेश्चंस में ना बोला जाए। तो ये चीज़ें हमें चार चीज़ें करनी है, लेकिन मेन हम क्या करते हैं यहाँ पे journal Entries और बैलेंस शीट ही बनाते हैं, क्योंकि हर क्वेश्चंस में हमें कैश बुक और प्रॉफिट और लॉस एप्रोप्रिएशन नहीं बोलता है बनाने के लिए। अब हम नेक्स्ट चलते हैं कि जब कोई कंपनी शुरू होती है, इशू करती है अपने शेयर्स को, वहाँ पे क्या होता है, शेयर्स इशू कर रही है, उसके बाद शेयर होल्डर बन गए, एप्लीकेशन आया, एप्लीकेशन को हमने रिसीव किया, फिर हमने कॉल्स किया। मैंने बताया था कि कोई जब कॉल्स होता है, जब हम कॉल्स करते हैं तो उसमें क्या होता है, हम एक दस रुपये का अगर शेयर्स है तो उसको हम एक बार में सारे शेयर्स नहीं लेते हैं, उसको हम पार्ट वाइज डिवाइड करके लेते हैं। जैसे मानते हैं हमने क्या किया, पहले तो एक रुपये लिया, दो रुपये लिया, चार रुपये लिया, फिर तीन रुपये लिया, तो ये क्या हुआ, हमने कॉल्स बाई कॉल्स लिया। तो पहले हम क्या करते हैं इसको एप्लीकेशंस, यानी ये क्या हो गया हमारा एप्लीकेशन पे आए हुए अमाउंट हो गए ये हमारे। जब हाँ एप्लीकेशन आता है तो पहले क्या होता है, पैसे आते हैं। मैंने बताया था लास्ट क्लास में कि पहले ड्यू एंट्री होगी फिर रिसीव होगी, पर यहाँ पे क्या होता है, पहले रिसीव होती है फिर ड्यू होता है, क्योंकि एप्लीकेशन के साथ क्या आता है, एप्लीकेशन का मनी, एप्लीकेशन का अमाउंट भी आता है। तो पहला हमारा क्या हो गया, एप्लीकेशन, जो कि कितने का था, एक रुपये का, यानी दस रुपये क्या हो गए, अगर इसको जोड़े तो कितना है, दस रुपये। यानी ये दस रुपए का जो शेयर्स होता है उसे कंपनी एक बार में ना लेकर के कितना कैसे करती है, अपने आवश्यकता के अनुसार टाइम टू टाइम लेती है, कॉल्स बाई कॉल्स लेती है। तो ये जो कंपनी है वो क्या करेगी, इसको कॉल करेगी, कॉल करेगी कि मुझे पैसे चाहिए, आप कंपनी में पैसे दीजिए, जिसका एक टाइम था कितना, पंद्रह दिन का टाइम था, पंद्रह फिफ्टीन डेज का टाइम था, और हर कॉल्स का टाइम कितना था, एक मंथ का, यानी हर कॉल्स के बीच में जो ड्यूरेशन होता है वो एक मंथ का, और कॉल्स के बाद पैसे लेने का क्या था, पंद्रह दिन का। तो ये क्या है, ड्यूरेशन पैसे लेने का, और कॉल्स करने का ड्यूरेशन कितना था, एक मंथ का। तो जब कंपनी कॉल करती है तो वहाँ पे क्या होता है, सबसे पहले शेयर हम एप्लीकेशन होता है, शेयर एप्लीकेशन में क्या हुआ, पैसे आए। अब नेक्स्ट कॉल जब कंपनी करेगी तो वो क्या होगा, वो हमारा अलॉटमेंट होगा। तो यहाँ पे क्या होगा, सेकेंड कॉल हमारा अलॉटमेंट, फिर नेक्स्ट क्या होगा हमारा, ये first call, second and final call. तो ये हमारे चार कॉल्स होगा, किसमें, दस रुपए वाले मान लेते हैं अंश में। तो अब क्या होगा, जब कंपनी अपने शेयर्स होगा, उस, जो शेयर्स इशू की है उसकी एंट्री करेगी किसमें, अपनी कंपनी में। तो ये अपने कंपनी में एंट्री करेगी और उस कॉल्स की जो भी मांगने की यानी ड्यू एंट्री और रिसीव एंट्री हो रही है उसकी एक पोस्टिंग करेगी, एक journal Entries करेगी, ताकि वो एक रफ बुक में वो अच्छे से उसको वहाँ पे लिख सके, जिसको हम जर्नल को क्या बोलते हैं इंग्लिश में, उसको हम रफ बुक भी बोलते हैं, वेस्ट बुक भी बोलते हैं। तो ये सब हम बोलते हैं किसको, जर्नल एंट्री को। अब हम करेंगे जर्नल एंट्री। तो यहाँ पे हम देखें कि जब कंपनी, मानते हैं इसका नाम क्या है, मोनू, इसका क्या है, सोनू। तो जब कंपनी मोनू से या फिर सोनू से, पहले हम मोनू का अकाउंट देखते हैं, पहले हम इसका अकाउंट देखते हैं मोनू का। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, इसको हम पहले क्या होगा, एप्लीकेशन, यानी जब भी एप्लीकेशन आता है तो क्या होता है, पैसे आती हैं। तो यहाँ पे हमें रिसीव एंट्री करनी है, बाद में ड्यू एंट्री करनी है। ये जो एंट्री मैं करने वाली हूँ अभी, ये आपको हमेशा करना है, बस अमाउंट अलग होगा, एंट्री सेम होता है अकाउंट्स में, कॉमर्स में आप समझे होंगे अभी तक अगर बनाए हैं तो। यहाँ पे क्या होगा, सबसे पहले bank account, bank account debit, debit या फिर डीआर बोलते हैं शॉर्टकट में। और डेबिट जो होता है वो क्या होता है हमारा नाम, और जो क्रेडिट होता है वो क्या होता है हमारा जमा। यानी इसका मैंने बताया है, फुल वीडियो है इसके बारे में भी, आप पहले जाकर देख सकते हैं। यहाँ पे क्या होगा, bank account DR to share application, यानी यहाँ ये क्या एंट्री है, ये एक रिसीव एंट्री है, ये एक रिसीव एंट्री है जो कि कब हो रही है, जब हमारे पास एप्लीकेशन आ रहा है तब ये एंट्री हो रही है हमारे पास। तो ये क्या हो गया हमारा bank account DR to application account. अब नेक्स्ट चलते हैं, जब ड्यू एंट्री हो गई, जब सॉरी रिसीव एंट्री हो गई तो क्या होगा, फिर ड्यू एंट्री भी यहाँ पे होगी, जिसको ड्यू एंट्री क्या होगी यहाँ पे, share application account DR to share capital.
यानी ये क्या हो गया हमारा, ये हो गया हमारा रिसीव एंट्री, ये क्या हो गया हमारा ड्यू एंट्री। तो ये आपको याद रखना है हमेशा जब भी आप Join stock company बनाते हैं कि एप्लीकेशन का हमेशा क्या होगा, उल्टा होता है। जो भी एप्लीकेशन का एंट्री होगा वो हमेशा उल्टा होगा। यहाँ पे पहले रिसीव होगा फिर ही हमारे पास क्या होगा, ड्यू होगा। तो इसे हमें रिवर्स में करना है। अब नेक्स्ट आते हैं हम फर्स्ट अलॉटमेंट पे। तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे हम अगर देखें तो यहाँ पे क्या होगा, हमें पहले क्या करना है, ड्यू एंट्री करना है, बाद में रिसीव करना है। यानी हम क्या करेंगे, कंपनी कॉल्स करेगी किसको, शेयर होल्डर को, वहाँ पे एक्सेप्ट करेगी। पहले पहले एप्लीकेशन देखा, पैसे आए, उसको एक्सेप्ट किया कि हाँ ये जो शेयर होल्डर है वो हमारे कंपनी के लिए बिल्कुल परफेक्ट बैठता है, इसने जो भी फॉर्म फिलअप किए हैं वो बिल्कुल सही है, सटीक है। तो हम क्या करेंगे, फिर उसको अलॉटमेंट के लिए हम उसको कॉल्स करेंगे। तो यहाँ पे भी एंट्री होती है, क्या होता है, सबसे पहले ड्यू एंट्री होती है यहाँ पे, share allotment account debit, share allotment account debit to share capital. यानी ये क्या हो गया हमारा, ये हो गया हमारा ड्यू एंट्री, ये क्या हो गया हमारा ड्यू एंट्री। अब हम क्या करेंगे नेक्स्ट, इसके बाद इसके बाद हम करेंगे रिसीव एंट्री। तो अब हम इसकी रिसीव एंट्री क्या करते हैं, bank account, bank account debit to share allotment account. तो ये हो गया हमारा अलॉटमेंट का क्या होता है एंट्री। पहला क्या होता है हमारा share application, share allotment account दिया टू शेयर कैपिटल और बैंक अकाउंट दिया टू शेयर अलॉटमेंट। तो ये क्या हो गया हमारा, पहले ड्यू एंट्री, फिर क्या हो गया हमारा रिसीव एंट्री। तो ये कंपनी तब करती है जब कंपनी उसके जो फॉर्म होता है, उसका एप्लीकेशन होता है, उसको एक्सेप्ट कर लेती है। अब नेक्स्ट हम देखते हैं कि हम फर्स्ट कॉल को क्या करेंगे। तो जो फर्स्ट कॉल होता है हमारा वो बिल्कुल सिमिलर इसी की तरह से होगा, इसी की तरह से सारी एंट्री होगी जो कि अलॉटमेंट में हुई थी। बस वहाँ पे क्या होगा, नाम बदलेगा, first call, second call, third call, third and final call, ऐसे वहाँ पे बस नाम बदलेगा। सेम होगा एंट्री, ड्यू एंट्री, फिर रिसीव एंट्री, ड्यू एंट्री, फिर रिसीव एंट्री। तो ऐसा ही हमें क्या करना है, हर कॉल पे करना है। तो क्या होगा यहाँ पे, यहाँ पे थर्ड नंबर में क्या होगा हमारा, शेयर फर्स्ट, पहले हम पहला कॉल मारते हैं, पहले हम कंपनी पहला कॉल करेगी किसको, शेयर होल्डर को, टू शेयर फर्स्ट कॉल। तो ये भी हो गया हमारा ड्यू एंट्री। आप क्या करेंगे, बैंक अकाउंट करेंगे जो कि रिसीव एंट्री होती है हमारी, bank account D R to share first call. अब सेम इसी तरह से क्या करेंगे हम, उसका सेकेंड एंड फाइनल कॉल की भी एंट्री करेंगे।
यहाँ पे क्या होगा, share second and final call account debit to share capital account. तो ये भी हमारा ड्यू एंट्री हो गया। सेम इसी तरह से आपको हर एंट्री करनी है, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ जितनी भी एंट्रीज होगी आपको ऐसे ही सेम फॉर्मेट पे करना है। और जब आप कंपनी में जाओगे तो वहाँ पे आपको अनगिनत एंट्रीज मिलेगी, क्योंकि वहाँ पे जो कंपनी होती है वो बहुत सारे कॉल्स करती है। क्वेश्चंस में हमें मैक्सिमम कितने कॉल्स मिलते हैं, पाँच कॉल मैक्सिमम, इससे कम मिल सकते, ज़्यादा नहीं मिलते हैं। लेकिन जब कंपनी में आप अकाउंटेंट बनेंगे, जब आप कंपनी में जाओगे और अकाउंटेंट का पद संभालोगे तो वहाँ पर क्या होगा, आपको कॉल्स पर कॉल्स आपको वहाँ पे देखने को मिलेगा, आपको कॉल्स पर कॉल्स की एंट्री वहाँ पे करनी पड़ेगी। तो इसलिए आज इसको अच्छे से समझेंगे और देखेंगे। तो यहाँ पे क्या हो गया हमारा ड्यू एंट्री हो गया किसका, first second and final call का। अब नेक्स्ट हम देखते हैं यहाँ पे बैंक अकाउंट, जो कि रिसीव एंट्री होती है हमारी, bank account D R to share second and final call. तो ये क्या हो गया हमारा लास्ट एंट्रीज। अब इसी तरह से आपको क्या करना है, हर एंट्रीज करनी है। तो अब हम यहाँ पे देखेंगे, हमने ये एंट्रीज कर ली, ये किसकी एंट्री है, ये जनरल एंट्री है, किसमें, कंपनी में, जब शेयर्स होल्डर पे कॉल्स बाई कॉल्स कंपनी पैसे मांगती है। तो अभी तक हमने देखा कि कैसे हम एंट्री करते हैं, पोस्टिंग करते हैं, हर कॉल्स पे दो एंट्री करते हैं, ड्यू और रिसीव की। लेकिन एप्लीकेशन पे क्या करते हैं, पहले पहले रिसीव फिर ड्यू। यहाँ पे ये ध्यान रखना है, पहले हम यहाँ पे क्या करेंगे, रिसीव करेंगे फिर ड्यू करेंगे, और बाकी में क्या करेंगे, पहले पैसे मांगेंगे यानी पहले ड्यू करेंगे और फिर ही रिसीव करेंगे। ये दो चीज़ मेन इंपॉर्टेंट यहाँ पे याद रखना है। यहाँ पे क्या हो रहा है, कंपनी कॉल्स बाई कॉल्स पैसे मांग रही है, लेकिन यहाँ पे ड्यूरेशन जो होता है वो कितने मंथ का है, एक मंथ का। हमें ये भी याद रखना है, एक मंथ का यहाँ पे क्या था ड्यूरेशन कॉल्स मांगने का, और पंद्रह डेज का क्या था हमारा यहाँ पे, जब वो पैसे देना देने का जो टाइम लिमिट होता है वो कितना था, पंद्रह दिन का, यानी जो शेयर होल्डर होता है उसके पास टाइम है पंद्रह दिन का पैसे अरेंजमेंट करने का। तो ये होता है किसका, कंपनी में पार्टनर्स का, जो कि टेबल सिक्सटीन में दिया हुआ है, आर्टिकल ऑफ एसोसिएशन में इसका जिक्र दिया हुआ है, जो कि शेयर होल्डर के हित में होता है, उसके लिए ये प्रावधान बनाया गया है, जो कि टेबल सिक्सटीन है। तो यहाँ पे ये हमें किसका ध्यान में रखना है, शेयर होल्डर के लिए, जो कि पंद्रह दिन का है और एक मंथ का ड्यूरेशन होता है यहाँ पे। तो ये आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में हेल्प करेगा। अब एक बात याद रखना है हमें, जब कभी भी हमें बोला जाए कि आपको क्वेश्चंस में कैश बुक बनाना है तो आप वहाँ पे क्या करेंगे, सिर्फ वहाँ पे ड्यू एंट्री होगी, ये बैंक की एंट्री नहीं होगी, और जो भी रिसीव एंट्री होती है वो नहीं होगी। यानी रिसीव एंट्री को छोड़ के जो बैंक की एंट्री होती है, जो ड्यू एंट्री होती है, वही हमें करना है, बैंक की एंट्री नहीं करना है। यहाँ पे जो रिसीव होता है वो कहाँ जाएगा, वो कैश बुक में जाता है। इसीलिए यहाँ पे दो एंट्री ना करके हम क्या करेंगे, सिर्फ एक एंट्री ही हम यहाँ पे करेंगे। तो ये मैं आपको बताऊंगी आगे वाले नेक्स्ट क्लास में कि कैसे कैश बुक में हम बनाते हैं, कैश बुक के थ्रू हम क्या करते हैं, एंट्री करते हैं और यहाँ पे हम रिसीव एंट्री नहीं करते हैं। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम हो रहा है अकाउंट से संबंधित रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं इसका सॉल्यूशन देने का कोशिश करूंगी। फिलहाल इतना ही, थैंक यू.